नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं पाठ 10 टॉलस्टॉय के घर के दर्शन। इसको लिखा है डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी ने। इनका जन्म हुआ था 1905 सागर, मध्य प्रदेश में और उनकी मृत्यु हुई थी 1990 में। इनका परिचय देख लेते हैं। तो डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी आधुनिक हिंदी साहित्य में प्रमुख एकांकीकार के रूप में जाने जाते हैं। आप बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। आप एकांकीकार, उपन्यासकार, आलोचक एवं कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं। आप हास्य और व्यंग्य दोनों विधाओं में समान रूप से पकड़ रखते थे। आपने नाटकों के माध्यम से देशवासियों में भारतीयता, देश प्रेम और सामाजिक चेतना जगाने का कार्य किया। इनकी प्रमुख कृतियां कौन-कौन सी हैं? तो देखिए, चित्ररेखा ये क्या है, उपन्यास है। फिर एकलव्य, उत्तरायण, अहिल्या ये क्या है, महाकाव्य है। फिर बादल की मृत्यु, 10 मिनट, पृथ्वीराज की आंखें, रेशमी टाई, दीपदान, रूपरंग ये सभी क्या है, एकांकी हैं। और विजय पर्व, सत्य का स्वप्न ये सभी क्या है, नाटक है। ठीक है, अब यहाँ पे गद्य संबंधी देख लेते हैं। तो प्रस्तुत पाठ में राम कुमार वर्मा जी ने प्रसिद्ध रूसी लेखक टॉलस्टॉय जी के जीवन का विवरण दिया है। यहाँ टॉलस्टॉय जी के जीवन, परिवार, भवन, ग्रंथालय, उनकी कृतियाँ, समाधि आदि के बारे में विशद जानकारी प्राप्त होती है। समझ में आया आपको? जब ये आप पाठ पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आएगा। जो रूसी लेखक है कौन, टॉलस्टॉय, ठीक है, तो उनके जीवन का विवरण यहाँ पर दिया हुआ है। ठीक है, उनके परिवार के बारे में, उनका भवन, फिर उनका ग्रंथालय, उनकी कृतियाँ, ये सारी चीज़ें ये पाठ पढ़ने के बाद आपको पता चलेंगी किसके बारे में, टॉलस्टॉय के बारे में। तो चलिए हम पढ़ते हैं और फिर इसको समझते हैं। बचपन में मैंने टॉलस्टॉय की डायरी कई बार पढ़ी थी। उसमें उन्होंने जो बातें लिखी थी उनके अनुसार आचरण करने का भी मैंने प्रयत्न किया था। मुझे स्वप्न में भी यह भान न हुआ था कि कभी इस महान लेखक की मातृभूमि पर जाने का सौभाग्य प्राप्त होगा। मास्को में आने के पहले दिन से सबसे प्रबल इच्छा यह थी कि मैं यासनाया पोल्याना जाऊं। तो देखिए यहाँ पर लेखक जी क्या लिख रहे हैं। लेखक जी लिख रहे हैं कि बचपन में मैंने टॉलस्टॉय की डायरी कई बार पढ़ी थी और उसमें जो भी बातें लिखी हुई थी उसके अनुसार मैंने आचरण करने का भी प्रयत्न किया।
और मुझे स्वप्न में भी ये भान नहीं हुआ था, मतलब मैंने स्वप्न में भी नहीं सोचा था कि कभी मुझे इस महान लेखक की मातृभूमि, मातृभूमि मतलब क्या होता है, जहाँ पर वो जन्मे थे, ठीक है, तो मैंने ये कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मैं कभी इस महान लेखक की मातृभूमि पर जाऊंगा, ऐसा सौभाग्य मुझे प्राप्त होगा। मास्को में आने के पहले दिन से सबसे प्रबल इच्छा यह थी कि मैं यास्नाया पोल्याना जाऊं। और मास्को में आने के पहले दिन से, मतलब जब मैं मॉस्को में आया था उसके पहले दिन से ही मेरे मन में प्रबल इच्छा थी कहाँ पर जाने की, यास्नाया पोल्याना। अब यास्नाया पोल्याना में क्या हुआ था आपको पता है? देखिए जो टॉलस्टॉय थे ना, इनकी मातृभूमि क्या है, यास्नाया पोल्याना, इसीलिए तो लेखक वहाँ पर जाना चाहते थे, ठीक है। आगे आप पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा। चलिए इतना तो आपने समझ लिया, अब आगे देखते हैं क्या है। यास्नाया पोल्याना मास्को के दक्षिण में कोई 200 किलोमीटर पर है। जब हम मास्को से रवाना हुए तो चारों ओर मंत्रमुग्ध करने वाली दृश्यावली दिखाई पड़ी। देवदार और भोज वृक्षों के झुरमुट पंक्ति बांधे सैनिकों की भांति खड़े थे। हम यह दृश्यावली देखते, कभी बातें करते, कभी इस सुषमा का मुखपान करते चले जा रहे थे। हमारी गाड़ी सुंदर सड़क पर पक्षी की भांति उड़ी जा रही थी। रास्ते में छोटे छोटे परंतु सुंदर मकान मिले। कुछ काठ के बने थे, कुछ कंक्रीट के चमकदार हरे और लाल रंग के थे। ऐसा लगता था मानो कोई जादूगर अपने खिलौने छोड़ गया हो। अब देखिए जो लेखक जी हैं वो आगे क्या लिखते हैं कि जो यास्नाया पोल्याना था वह मास्को के दक्षिण में 200 किलोमीटर पर है, ठीक है। और जब हम मॉस्को से रवाना हुए तो चारों ओर कैसी थी दृश्यावली, कैसी थी, वहाँ का दृश्य कैसा था, एकदम मंत्रमुग्ध करने वाला था। देवदार और भोज के वृक्षों के झुरमुट पंक्ति बांधे सैनिकों की भांति खड़े थे। मतलब देखिए जैसे देवदार और जो भोज के वृक्ष होते हैं ना, उनके जो झुरमुट होते हैं, आप देखना कभी देवदार के पेड़ों को, तो वो ऐसे एक पंक्ति में खड़े थे, ठीक है। यहाँ पे लेखक जी ऐसा वर्णन कर रहे हैं कि उन्हें ऐसा लगता था कि ये कैसे खड़े हैं, सैनिक की भांति खड़े हैं। हम यह दृश्यावली देखते, कभी बातें करते, कभी सुषमा का मुखपान करते चले जा रहे थे और हम ये सारी चीज़ें देखते देखते चले जा रहे थे। हमारी गाड़ी सुंदर सड़क पर पक्षी की भांति उड़ी जा रही थी और जो हमारी गाड़ी थी ऐसा लगता था कि बहुत सी सुंदर सी सड़क है और उस पर ये पंक्षी की भांति पंक्षी जैसे उड़ रही है। और रास्ते में छोटे छोटे परंतु सुंदर मकान मिले, कुछ काठ के बने थे, कुछ कंक्रीट के और चमकदार हरे और लाल रंग के थे, कुछ काठ के बने थे। अभी काठ का मतलब क्या है, जैसे लकड़ी होती है ना उसे बोलते हैं काठ, और कंक्रीट तो आपको पता है जो सीमेंट वगैरह से बनाए जाते हैं। और लेखक बोल रहे हैं कि ऐसा लगता था कि मानो कोई जादूगर अपने खिलौने यहाँ पर छोड़ गया हो। अब आगे देखते हैं।
मुझे यह देखकर विस्मय हुआ कि एक गांव का नाम चेखोव था। चेखोव यहाँ लंबे समय तक रहे थे। यह कितनी अच्छी बात है कि इस महान लेखक के स्मृति को सोवियत संघ में संजोकर रखा गया है। फिर यहाँ पर लेखक बोल रहे हैं कि मुझे ये देखकर क्या हुआ, विस्मय हुआ कि एक गांव का नाम क्या था, चेखेव था, ठीक है। और जो चेखोव थे वो यहाँ पर लंबे समय तक रहे थे। और यह कितनी अच्छी बात है कि इस महान लेखक की स्मृति को सोवियत संघ में संजो करके रखा गया है। अब आगे देखते हैं। देखिए, रात में हम तुला नामक छोटे किंतु बहुत पुराने शहर में रुके। तुला हमारे यहाँ के प्राचीन नगरों जैसा है। सवेरे हम यासनाया पोलियाना पहुँचे। यासनाया पोलियाना का स्वागत करने के लिए हम अपनी गाड़ी से उतर पड़े। यही वह स्थान है जहाँ की मिट्टी ने विराट प्रतिभा संपन्न मनीषी टॉलस्टॉय को जन्म दिया था। देखिए, यहाँ पर फिर लेखक वर्णन करते हुए क्या कहते हैं कि रात में हम तुला नामक छोटे से लेकिन किंतु पुराने शहर में रुके, मतलब जो तुला नाम का एक छोटा सा शहर था और पुराना भी था, ठीक है। और तुला कैसा था, हमारे यहाँ के प्राचीन, जैसे हमारे यहाँ पे प्राचीन नगर होते हैं ना, वैसे ही ये तुला भी था। फिर सवेरे हम कहाँ पर पहुँचे, यासनाया पोलियाना पहुँचे। और यासनाया पोलियाना का स्वागत करने के लिए हम अपनी गाड़ी से उतर पड़े और फिर हम अपनी गाड़ी से उतर पड़े। और यही वह स्थान था, ये कौन सा स्थान था जहाँ की मिट्टी ने विराट प्रतिभा संपन्न मनीषी टॉलस्टॉय को जन्म दिया था। मतलब यही क्या थी, टॉलस्टॉय की जन्मभूमि, मातृभूमि थी। प्रवेश द्वार पर लेखक की ग्रेनाइट की मूर्ति थी जिसके चारों ओर सुंदर कटघरा था। उनकी आकृति पर गंभीर चिंतन और आत्मा की उदात्त भावना झलक रही थी। मैंने कई दिशाओं से मूर्ति के फोटो उतारे और इसके बाद जब हम चले तो हम उस मूर्ति की ही बात सोच रहे थे। लंबे लंबे देवदार वृक्षों के बीच से होकर एक स्पष्ट मार्ग गया था। इस पर यासनाया लिखा था। दृश्यावली देखने और मनचाहे फोटो लेने के बाद हम इस सुखद सुखद मार्ग से आगे बढ़े। फिर यहाँ पे लेखक जी क्या कहते हैं कि प्रवेश द्वार पर क्या बना हुआ था, जो महान लेखक थे, कौन थे, टॉलस्टॉय, इनकी ग्रेनाइट की मूर्ति वहाँ पर बनी हुई थी जिसके चारों ओर क्या था, सुंदर कटघरा था, ठीक है। और उनकी आकृति पर गंभीर चिंतन और आत्मा की उदात्त भावना झलक रही थी। फिर लेखक कहते हैं कि मैंने कई दिशाओं से मूर्ति के फोटो उतारे और इसके बाद हम चले। तो उस मूर्ति की ही बात सोच रहे थे, मतलब जब हम चले तो उस मूर्ति की ही बात क्या कर रहे थे, सोच रहे थे, ठीक है। और लंबे लंबे देवदार वृक्षों के बीच से होकर एक स्पष्ट मार्ग गया था, इस पर क्या लिखा था, यासनाया लिखा था। दृश्यावली देखने और मनचाहे फोटो लेने के बाद हम इस सुखद मार्ग से आगे बढ़े, ऐसा लेखक जी बोल रहे हैं।
चलते चलते हम उस प्रसाद में पहुँचे जहाँ टॉलस्टॉय रहा करते थे। फिर यहाँ पर लेखक जी लिख रहे हैं कि चलते चलते हम कहाँ पर पहुँचे, उस प्रासाद में पहुँचे। प्रासाद मतलब क्या होता है, जैसे राजा महाराजा लोग पहले कहाँ पर, जहाँ पर रहते थे ना महल वगैरह, ठीक है, तो उसे ही क्या कहते हैं, प्रासाद कहते हैं। तो यहाँ पे चलते चलते हम उस प्रासाद में पहुँचे जहाँ टॉलस्टॉय रहा करते थे, ऐसा लेखक जी बोल रहे हैं। यह प्रासाद पिछली सदी के पहले चरण में बना था। इसके पास ही कभी वह मकान था जहाँ 1828 में टॉलस्टॉय पैदा हुए थे। फिर यहाँ पर लेखक जी क्या लिख रहे हैं कि यह प्रसाद कब बना था, पिछली सदी के पहले चरण में बना था और इसके पास ही कभी वह मकान था। कौन सा मकान? जहाँ पर 1828 में टॉलस्टॉय पैदा हुए थे। अब इस मकान का अस्तित्व नहीं है क्योंकि जब यह पुराना और जीर्ण शीर्ण हो गया तो एक जमींदार के हाथ बेच दिया गया। और फिर यहाँ पर लेखक जी क्या लिख रहे हैं कि अब उसका कोई भी अस्तित्व नहीं है क्योंकि जब यह पुराना जीर्ण शीर्ण मतलब एकदम बेकार हो गया तो फिर इसको एक जमींदार के हाथों से हाथों में बेच दिया गया, ठीक है। उसने इसके मसाले से नया मकान बनवाया। दो पेड़ों के बीच जहाँ पहले वह मकान था उस जगह लिखा है, यहाँ वह मकान था जिसमें टॉलस्टॉय का जन्म हुआ था। और फिर उसने क्या किया, वहाँ पर नया मकान बनवा लिया और दो पेड़ों के बीच पहले जहाँ पर वह मकान था वहाँ पर क्या लिखा है कि यहाँ वह मकान था जिसमें टॉलस्टॉय का जन्म हुआ था। जिस मकान में टॉलस्टॉय रहते थे वह बड़ा और सुंदर है। यही उन्होंने अपनी महान रचनाएं लिखी और अपने युग के प्रसिद्ध लेखकों से मिले। फिर यहाँ पर लेखक जी लिख रहे हैं कि जिस मकान में टॉलस्टॉय रहते थे वह मकान कैसा था, बहुत बड़ा और सुंदर था और यहीं पर उन्होंने अपनी रचनाएं लिखी और अपने युग के प्रसिद्ध लेखकों से मिले। यासनाया पोल्याना टॉलस्टॉय के नाना का नाना का था, ठीक है। यासनाया पोल्याना किसका था? टॉलस्टॉय के नाना का था। टॉलस्टॉय की माँ अपने पिता की इकलौती बेटी थी। टॉलस्टॉय के पिता रूसी सेना में अधिकारी थे। उनके पास कोई विशेष संपत्ति न थी। वे यासनाया पोल्याना में रहते थे और वोल्कोन्स्की ने जब अपनी बेटी की शादी फौजी अफसर से की तो यह प्रसाद दहेज में मिला था। देखिए फिर यहाँ पर लेखक जी क्या लिख रहे हैं कि यासनाया पोल्याना किसका था? टॉलस्टॉय के नाना का था, ठीक है। और जो टॉलस्टॉय की माँ थी, उनके पिताजी, जो टॉलस्टॉय की माँ थी वो अपने पिता की इकलौती बेटी थी, ठीक है। और टॉलस्टॉय के जो पिताजी थे वह रूसी सेना में क्या थे? अधिकारी थे। उनके पास कोई विशेष संपत्ति नहीं थी। वे यासनाया पोल्याना में रहते थे। और वोल्कोन्स्की ने जब अपनी बेटी की शादी, और वोल्कोन्स्की, अभी वोल्कोन्स्की मतलब किसका नाम आप सोच सकते हो, देखो आप ध्यान से इधर देखना, जो टॉलस्टॉय की माता जी थी, माँ थी, उनकी शादी किसके साथ हुई थी? फौजी अफसर से हुई थी, जो अधिकारी था। अब जो वोलो, जो वॉलकॉन्स्की हैं, वो आप ऐसे समझ सकते हो कि वो टॉलस्टॉय की माँ के पिताजी, मतलब इनके नाना जी हैं, टॉलस्टॉय के नाना जी, ठीक है। उन्होंने अपनी बेटी मतलब टॉलस्टॉय की माँ की शादी किसके साथ कर दी? जो टॉलस्टॉय के पिताजी थे, जो अधिकारी थे, उनके साथ कर दी और यह प्रासाद दहेज में दे दिया। और ये जो प्रासाद है जहाँ पर टॉलस्टॉय रहते थे, यह उनको दहेज में दे दिया। इतना आपको समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। टॉलस्टॉय जब केवल डेढ़ साल के थे तभी उनकी माँ नहीं रही और पितृ वियोग का सामना उन्हें नौ साल की उम्र में करना पड़ा। उनका लालन पालन उनकी फूफी पेलाग्या इलिनित्वीना युस्कोवा ने किया। जब टॉलस्टॉय बड़े हुए तब वोल्गा नदी के तटवर्ती कजान नगर चले गए। कजान विद्यालय में उन्होंने अरबी और तुर्की भाषाएं, दर्शन तथा कानून का अध्ययन किया, परंतु यास्नाया पोल्याना के लिए वे बराबर ललकते रहे। उनके मन में यह बात बैठी हुई थी कि किसानों के बीच रहने से बढ़कर कोई चीज़ नहीं। टॉलस्टॉय किसानों की तरह खेती करते थे, फिर भी विज्ञान और यात्रा में उनकी रुचि रही, इसलिए वे क्राकेशिया चले गए और रूसी सेना में भर्ती हो गए। अब फिर यहाँ पर जो लेखक जी हैं वो टॉलस्टॉय के बारे में बताते हुए क्या कहते हैं कि टॉलस्टॉय जब केवल कितने साल के थे? डेढ़ साल के थे, तभी उनकी माँ नहीं रही, मतलब उनकी माता जी की मृत्यु हो गई। और पितृ वियोग मतलब पिता से भी वो कितने दिनों तक दूर रहे, उनको नौ साल की उम्र तक ऐसा पिता से दूर रहना पड़ा, ठीक है। उनका लालन पालन किसने किया? उनकी फूफी ने किया, जिनका नाम यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख सकते हो, ठीक है। फिर और जब टॉलस्टॉय बड़े हुए तब वोल्गा नदी के तटवर्ती कजान नगर चले गए और कजान विद्यालय में उन्होंने अरबी और तुर्की भाषाएं सीखी, ठीक है। फिर दर्शन तथा कानून का अध्ययन किया, परंतु मतलब ये सारी चीज़ें तो उन्होंने कहाँ पर सीख ली? वहीं पर सीख ली, लेकिन फिर भी यास यासना या पोलियाना के लिए वे बराबर ललकते रहते थे, क्योंकि वह उनकी क्या थी? मातृभूमि थी। और उनके मन में यह बात बैठी हुई थी, कौन सी बात? कि किसानों के बीच रहने से बढ़कर और भी कोई और कोई चीज़ नहीं है, ठीक है। टॉलस्टॉय किसानों की तरह क्या करते थे? खेती करते थे, फिर भी विज्ञान और यात्रा में उनकी रुचि रही, इसलिए वे क्राकेशिया चले गए और रूसी सेना में भर्ती हो गए।
अब आगे देखते हैं। रूसी सेना उस समय पहाड़ी कबीलों से लड़ रही थी। काकेशिया के जीवन के अनुभवों के आधार पर उन्होंने कोसाक की रचना की। इसमें उनके जीवन की बहुत सी बातें हैं। फिर उस टाइम पे क्या हो रहा था कि रूसी सेना उस टाइम पे पहाड़ी कबीलों से लड़ रही थी और काकेशिया के जीवन के अनुभवों के आधार पर उन्होंने कोसाक की रचना की, ठीक है। इसमें उनके जीवन की बहुत सी बातें हैं। अठारह में टॉलस्टॉय ने 24 वर्ष की आयु में एक चिकित्सक की 18 वर्षीय पुत्री सोफिया आंद्रेएवा से शादी की। और फिर 24 साल की उम्र में उन्होंने क्या किया, टॉलस्टॉय ने किससे शादी की, एक चिकित्सक मतलब एक डॉक्टर की पुत्री, उनकी बेटी से शादी कर ली जो 18 वर्ष की थी। उसका नाम क्या था, सोफिया आंद्रेएवा। उसके बाद हम संग्रहालय के निर्देशक के साथ संग्रहालय प्रासाद में गए। सबसे पहले हमने टॉलस्टॉय का बहुत ही भरा पूरा पुस्तकालय देखा। पुस्तकालय की 28 अलमारियों में लगभग बाईस हज़ार पुस्तकें हैं, जिनमें अंग्रेजी, जर्मन, फ्रांसीसी, लातिन, यूनानी, स्पेनी, इटालियन तथा तातार भाषाओं की पुस्तकें थीं। टॉलस्टॉय तेरह भाषाएँ जानते थे और वृद्धावस्था में भी हिब्रू भाषाएँ इसलिए सीखी थी ताकि वे उन भाषाओं के साहित्य की महान कृतियों को मूल रूप में पढ़ सकें। उनकी कुछ कृतियाँ फ्रांसीसी भाषा में भी हैं, वे बहुत ही प्रभावी हैं। फिर यहाँ पर लेखक जी आगे लिखते हैं कि उसके बाद हम जो संग्रहालय के निर्देशक से उनके साथ हम संग्रहालय प्रासाद में गए। वहाँ पर हमने टॉलस्टॉय का क्या देखा, पुस्तकालय देखा जो कि पूरा भरा हुआ पड़ा था। और पुस्तकालय के 28 अलमारियों में क्या था, कितनी पुस्तकें थी, बाईस हज़ार पुस्तकें थी, जिनमें अंग्रेजी, जर्मन, फ्रांसीसी, लातिन, यूनानी, स्पेनी, इटालियन तथा तातार भाषाओं की पुस्तकें थी। जो टॉलस्टॉय थे वो कितनी भाषाएं जानते थे, तेरह भाषाएं जानते थे। और वृद्धावस्था में भी उन्होंने कौन सी भाषा सीखी थी, हिब्रू भाषाएं सीखी थी। अब वो क्यों सीखी थी, ताकि वो जो उनके साहित्य है ना उनको पढ़ सके, ठीक है, इसलिए ये भाषाएं उन्होंने सीखी थी। और उनकी कुछ कृतियाँ फ्रांसीसी भाषा में भी है, वे बहुत ही प्रभावी हैं। पुस्तकालय के बाद हम बैठक खाने में गए जो अनेक तैल चित्रों से सजा हुआ है। फिर यहाँ पर लेखक जी लिखते हैं कि अब पुस्तकालय के बाद हम कहाँ पर गए, बैठक खाने में गए जो अनेक तैल चित्रों से सजा हुआ है। इसी कमरे में टॉलस्टॉय अपने समान धर्मा लेखकों से मिलते थे। दीवारों पर अनेक चित्र लगे थे। एक चित्र टॉलस्टॉय की पुत्री मारिया लोला का था, जिसे वो जिसे वे बहुत प्यार करते थे। लोला ने जन कल्याण के कार्यों को अपना जीवन अर्पित कर दिया था। अपंगों और निर्धनों की सेवा में वो बराबर लगी रहती थी। उनकी मृत्यु 1660 में 35 वर्ष की आयु में हो गई। टॉलस्टॉय को उनकी मृत्यु से अतीव दुख हुआ। फिर यहाँ पर लेखक जी आगे क्या लिखते हैं कि इसी कमरे में जो टॉलस्टॉय थे वो लेखकों से मिलते थे। दीवारों पर अनेक चित्र लगे हुए थे और एक चित्र किसका था? और टॉलस्टॉय की पुत्री मारिया लोला का था, ठीक है। और वो जो लोला थी ना, और उससे टॉलस्टॉय बहुत ही प्यार करते थे। लोला ने जन कल्याण के कार्यों को अपना जीवन अर्पित कर दिया था। वह अपंगों और निर्धनों की सेवा में बराबर लगी रहती थी। और उनकी मृत्यु कब हुई थी? 1660 में 35 वर्ष की आयु में हो गई, ठीक है। फिर टॉलस्टॉय को उनकी मृत्यु से अतीव दुख हुआ। कमरे के बीचों बीच एक बड़ी मेज थी। उसके पीछे दीवार से सटी हुई एक छोटी मेज शतरंज खेलने की थी और उसके बाद कोने में एक अंडाकार मेज थी जिसके इर्द गिर्द गोल पीठ वाली कुर्सियां थी। एक बार यहीं बैठकर टॉलस्टॉय ने अपनी रचनाएं गोर्की तथा अन्य लेखकों और अपने परिवार वालों को सुनाई थी। और फिर यहाँ पर लेखक जी वर्णन करते हुए कहते हैं कि कमरे के बीचों बीच क्या पड़ी थी? एक मेज पड़ी थी, बड़ी सी मेज थी, ठीक है। और उसके पीछे दीवार से सटी हुई एक छोटी मेज शतरंज खेलने की थी और उसके बाद कोने में एक अंडाकार मेज थी, ठीक है, जिसके इर्द गिर्द गोल पीठ वाली गोल गोल पीठ वाली कुर्सियाँ होती है ना, वो वहाँ पर लगी हुई थी। और एक बार यहीं बैठकर टॉलस्टॉय ने अपनी रचनाएं गोर्की और अन्य लेखकों और अपने परिवार वालों को सुनाई थी। दूसरे कोने में टॉलस्टॉय की संगमरमर की मूर्ति थी। चित्रों के नीचे दीवार के सहारे बहुत बड़ा पियानो रखा था। टॉलस्टॉय यह पियानो बजाया करते थे। उन्हें संगीत का बहुत शौक था। कभी कभी संगीत सुनते सुनते या स्वयं गान वाद्य करते करते उनकी आंखें सजल हो जाती। लोकगीत उन्हें विशेष रूप से प्रिय थे। लोकगीतों को वे शास्त्रीय संगीत से अधिक मूल्यवान मानते थे। उनका मत था कि इनकी शक्ति प्रेरणा में निहित रहती है, जो जनता के आत्मा से अपने आप निकल पड़ती है। अब यहाँ पर आगे लेखक जी क्या कहते हैं कि दूसरे कोने में क्या थी? टॉलस्टॉय की संगमरमर की मूर्ति थी और चित्रों के नीचे दीवार के सहारे बहुत बड़ा पियानो रखा था। क्या रखा था? पियानो रखा था। और जो टॉलस्टॉय थे वह क्या करते क्या क्या करते थे? इस पियानो को बजाया करते थे। उन्हें संगीत का बड़ा ही शौक था।
और कभी-कभी संगीत सुनते सुनते या गाते गाते जो उनके नेत्र थे, उनकी जो आंखें थी वह सजल हो जाती थी, मतलब उनकी आंखों से आंसू निकल पड़ते थे। लोकगीत उन्हें विशेष रूप से प्रिय थे। लोकगीत मतलब जो लोग गाते हैं ना, वो गीत उनको विशेष रूप से प्रिय थे। वो शास्त्रीय संगीत से भी ज़्यादा किसको पसंद करते थे? लोकगीतों को पसंद करते थे, क्योंकि उनका मानना क्या था कि ये जो लोकगीत होते हैं ना, ये लोगों की, लोगों के अंदर से निकलते हैं, ठीक है, उनकी आत्मा से निकलते हैं, इसलिए वो उनको ज़्यादा पसंद करते थे, उन्हें वो ज़्यादा अच्छा लगता था। ज्यों ही हम टॉलस्टॉय के अध्ययन कक्ष में घुसे, हमने एक बड़ी मेज देखी जिस पर लिखने की विविध चीज़ें रखी थी। मेज पर पुस्तकें ठीक उसी तरह रखी थी जिस तरह लेखक ने उन्हें रखा था। मोमबत्ती भी जिस तरह उन्होंने बुझा दी थी उसी तरह रखी थी। वह न कभी जलाई गई और न उसे कभी किसी ने छुआ। फिर यहाँ पर लेखक क्या कहते हैं कि ज्यों ही हम कहाँ पर घुसे, टॉलस्टॉय के अध्ययन कक्ष में घुसे। हमने क्या देखा, एक बड़ी मेज देखी जिस पर लिखने की विविध चीज़ें रखी थी और मेज पर पुस्तकें ठीक उसी तरह से रखी थी जैसे टॉलस्टॉय ने रखा था, किसी ने भी उसको छुआ नहीं था। और मोमबत्ती भी उसी तरह से रखी हुई थी जैसे उन्होंने बुझा करके छोड़ दिया था, किसी ने भी ना उसको जलाया था और ना ही उसको छुआ था, ठीक है। एक तरफ पुस्तकों का सेल्फ था जिसमें अनेक पुस्तकें थीं। मेरे साथी ने सेल्फ से एक पुस्तक निकाल ली और कहा, देखिए इसका कुछ संबंध गांधी जी से है। और फिर क्या होता है कि एक तरफ क्या था, पुस्तकों का सेल्फ था जिसमें बुक्स रखे हुए थे और जिसमें अनेक पुस्तकें थीं। मेरे साथी ने क्या किया, सेल्फ से एक पुस्तक निकाली और निकाल ली और कहा, क्या कहा कि देखिए इसका कुछ संबंध किससे है, गांधी जी से है। यह महात्मा गांधी की पुस्तक दक्षिण अफ्रीका में एक भारतीय देशभक्त थी। यह पुस्तक महात्मा गांधी जी ने टॉलस्टॉय के पास भेजी थी। टॉलस्टॉय ने इस पुस्तक के किनारे किनारे अनेक टिप्पणियां लिखी थी। और फिर क्या होता है कि यह महात्मा गांधी की पुस्तक दक्षिण अफ्रीका में एक भारतीय देशभक्त थी, ठीक है। ये पुस्तक किसकी थी, महात्मा गांधी जी की थी। और यह पुस्तक महात्मा गांधी जी ने किसको भेजी थी, टॉलस्टॉय के पास भेजी थी। टॉलस्टॉय ने इस पुस्तक के किनारे किनारे अनेक टिप्पणियां लिखी थी। इस कमरे की सबसे उल्लेखनीय वस्तु वह तख्त पोश था जिस पर टॉलस्टॉय का जन्म हुआ था। मैंने स्मारक के रूप में उसका फोटो लिया। और फिर यहाँ पर जो लेखक जी हैं वो क्या लिख रहे हैं कि इस कमरे की सबसे उल्लेखनीय वस्तु क्या थी, वह तख्त पोश थी जिस पर टॉलस्टॉय का जन्म हुआ था। मैंने स्मारक के रूप में उसका फोटो लिया। इसके बाद हमने टॉलस्टॉय का शयनागार देखा। वहाँ उनकी पत्नी के कई चित्र थे। हमने वहाँ एक घंटी, एक मोमबत्ती और कुछ दूसरी चीज़ें बिस्तर के पास मेज पर देखी। और फिर उसके बाद लेखक लिखते हैं कि उसके बाद हम कहाँ पर पहुँचे, टॉलस्टॉय के शयनागार को देखा, मतलब जहाँ पर वो सोया करते थे, वहाँ पर उनकी पत्नी के कई चित्र थे, ठीक है। वहाँ हमने क्या देखा, एक घंटी देखी, एक मोमबत्ती और कुछ दूसरी चीज़ें बिस्तर के पास मेज पर देखी। एक आराम कुर्सी पर ऊनी कमीज टंगी हुई थी और फिर एक आराम कुर्सी, आराम कुर्सी होती है ना जिस पर बैठ के आराम करते हैं, ठीक है, उस पर ऊनी कमीज टंगी हुई थी, मतलब एक कमीज थी जो कैसी थी, ऊनी थी, वो वहाँ पर टंगी हुई थी। एक कोने में सिंगार की अनेक चीजें रखी थी। टॉलस्टॉय सदा स्वच्छ पानी स्वयं लाते थे और गंदा पानी साफ करते थे। वे अपने कमरे को ठीक रखने में किसी और की सहायता नहीं लेते थे। दीवार पर एक बेंत, एक चाबुक तथा कुछ और चीजें टंगी हुई थी। टॉलस्टॉय अच्छे घुड़सवार थे। एक बार घुड़सवारी में उनकी टांग में चोट आ गई थी। उस समय बैसाखी का उपयोग करना पड़ा था। वह भी कमरे में रखी है। हमने एक जोड़ा न बजने वाली घंटियां और एक संदूक देखा जिसमें अब भी टॉलस्टॉय के कपड़े थे। उसके बगल में एक बंद अलमारी थी जिसमें वे अपने लेखों के मसौदे और पांडुलिपियां रखते थे। फिर यहाँ पर लेखक जी वर्णन करते हुए क्या कहते हैं कि एक कोने में क्या था, श्रृंगार की अनेक चीज़ें रखी हुई थी और टॉलस्टॉय सदा स्वच्छ पानी स्वयं लाते थे और गंदा पानी क्या करते थे, साफ करते थे और वह अपने कमरे को ठीक रखने में किसी और की सहायता नहीं लेते थे। दीवार पर क्या था, एक बेत, एक चाबुक और कुछ चीज़ें टंगी हुई थी। टॉलस्टॉय कौन थे, बहुत ही अच्छे घुड़सवार थे और एक बार घुड़सवारी करते हुए उनको उनके टांग में चोट भी लग गई थी। उस समय उनको बैसाखी का उपयोग करना पड़ा था, जो बैसाखी वहाँ पर रखी गई थी, ठीक है। फिर हमने एक जोड़ा न बजने वाली घंटियाँ देखा, फिर एक संदूक देखा जिसमें अब भी टॉलस्टॉय के कपड़े थे, मतलब वो जो संदूक थी ना उसमें अभी भी टॉलस्टॉय के कपड़े रखे हुए थे और उसके बगल में एक बंद अलमारी थी जिसमें वे अपने लोगों के लेखों के मसौदे और पांडुलिपियाँ रखते थे। आगे देखते हैं, इसमें मिला हुआ शयनागार उनकी पत्नी का था। उस कमरे की दीवारों पर अनेक चित्र लगे थे। सबसे अधिक उल्लेखनीय चित्र उनके सबसे छोटे पुत्र वालिया का था, जो सात वर्ष की उम्र में परलोकवासी हो गया था। वह बालक बहुत ही प्रतिभा संपन्न था और टॉलस्टॉय को यह आशा थी कि एक दिन वह साहित्य में उनका अनुसरण करेगा। बालक की मृत्यु ने उन्हें मर्माहत कर दिया। फिर यहाँ पर लेखक जी क्या कहते हैं कि इससे मिला हुआ शयनागार, मतलब इससे मिला हुआ जो शयनागार था वो उनकी पत्नी का था। उस कमरे की दीवारों पर क्या लगे हुए थे, अनेक चित्र लगे हुए थे और सबसे उल्लेखनीय चित्र उनके सबसे छोटे पुत्र किसका था, वालिया का था, जो कि सात वर्ष में ही परलोकवासी, मतलब उसकी मृत्यु हो गई थी। वो बालक कैसा था, बहुत ही प्रतिभा संपन्न था और टॉलस्टॉय को यह आशा थी कि क्या करेगा, वह बड़ा होकर के उनके साहित्य का अनुसरण करेगा, मतलब वह भी उनके जैसा बनेगा। लेकिन जब उसकी मृत्यु हो गई तो उन, तो उस मृत्यु ने, उस बेटे की मृत्यु ने उनको बहुत ही परेशान किया था, मतलब उसकी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हो गए थे।
द्वितीय विश्व युद्ध के अवसर पर जर्मन फासिस्ट सेनाओं ने यास्नाया पोलियाना पर अधिकार कर लिया था, परंतु सौभाग्यवश स्थानीय अधिकारियों ने नालिसियों के आने के पहले ही समस्त मूल्यवान चीज़ें साइबेरिया भेज दी थी। अगर ऐसा न हुआ होता तो यह सारा अमूल्य भंडार सभ्य जगत के लिए सदा के लिए नष्ट हो गया होता। नाज़ी सैनिकों ने कई बार प्रसाद को जला देने का प्रयत्न किया, लेकिन स्थानीय निवासियों ने बड़े साहस के साथ हर बार आग बुझा दी। फिर यहाँ पर लेखक जी लिख रहे हैं कि द्वितीय युद्ध के अवसर पर जर्मन फासिस्ट सेनाओं ने क्या किया था, यास्नाया पोलियाना पर अपना अधिकार कर लिया था, लेकिन सौभाग्यवश क्या हुआ था, जो स्थानीय अधिकारी थे उन्होंने क्या किया था, जो भी मूल्यवान चीज़ें थी वह साइबेरिया में भेज दी थी। और अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया होता तो फिर ये जो आज हम चीज़ें देख पा रहे हैं, ऐसा लेखक जी लिख रहे हैं कि इनकी ये जो भी मूल्यवान वस्तुएं हम देख पा रहे हैं उसको नहीं देख पाते। और नाज़ी सैनिकों ने कई बार प्रासाद को जला देने का प्रयत्न किया, लेकिन फिर भी जो वहाँ के स्थानीय निवासी थे, जो वहाँ पर रहने वाले लोग थे, उन्होंने बड़े साहस के साथ आग, हर बार आग को बुझा दी थी। युद्ध समाप्त होने के बाद सारी चीज़ें फिर ले आई गई और जब युद्ध समाप्त हो गया तो फिर जो भी सारी चीज़ें थी वो सभी ला करके वहाँ पर रख रखी गई। ऊपर के कमरे देखने के बाद हम टॉलस्टॉय के काम करने के कमरे में आए, जो इमारत के नीचे के हिस्से में है। गोर्की और चेखोव यहाँ कई बार आए थे। इसी कमरे में अन्ना कारेनिना, युद्ध और शांति तथा अन्य महान कृतियों की रचना की गई थी। इस कमरे के सुखद शांत वातावरण पर दृष्टि गए बिना नहीं रह सकती। फिर यहाँ पर लेखक जी क्या बोलते हैं कि ऊपर के कमरे जब हमने देख लिए तो हम कहाँ पर पहुँचे, टॉलस्टॉय के काम करने के कमरे में पहुँचे, मतलब जहाँ पर वो काम किया करते थे, ठीक है, जो इमारत के नीचे के हिस्से में है। और गोर्की और चेखोव यहाँ कई बार आए थे। इसी कमरे में अन्ना कारेनिना, युद्ध और शांति तथा अन्य महान कृतियों की रचना की गई थी। इस कमरे के सुखद शांत वातावरण पर दृष्टि गए बिना नहीं रह सकती थी। फिर हम टॉलस्टॉय की समाधि देखने गए। देवदार और सरों के लंबे लंबे पेड़ मनीषी टॉलस्टॉय के इस चीर विश्रामागार के पास संतरी जैसे खड़े हैं। भोज वृक्षों की छाया में हरियाली से ढकी यह समाधि है। ऐसे महान लेखक की कितनी शादी सी समाधि। इस महामानव की स्मृति में जिसने सारे जीवन सीधे साधे जनों की सेवा की, हम नतमस्तक हो गए। फिर यहाँ पर लास्ट में लेखक जी क्या लिख रहे हैं, देखिए कि अब हम टॉलस्टॉय की समाधि देखने गए। अब हम कहाँ पर गए, टॉलस्टॉय की समाधि देखने गए। देवदार और सरों के लंबे लंबे पेड़ मनीषी टॉलस्टॉय के इस चीर विश्रामागार के पास संतरी जैसे खड़े हैं। और वहां पर ना पेड़ थे देवदार और सरों के, ठीक है।
तो वो लग रहा था ऐसे कैसे वो संतरी जैसे खड़े हैं, ठीक है। और भोज वृक्षों की छाया में हरियाली से ढकी यह समाधि है। इस ऐसे महान लेखक की कितनी सादी सी समाधि इस महामानव के स्मृति में, जिसने सारे जीवन सीधे साधे जनों की सेवा की, हम नतमस्तक हो गए। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमने ये पार्ट कंप्लीट कर लिया है। अब ये शब्द संसार देख लेते हैं। तो मनीषी मतलब क्या होता है बच्चों? विद्वान होता है। अस्तित्व मतलब विद्यमानता, मौजूदगी। सिंगार मतलब सजावट, सज धन, सज धज, ठीक है। मसविदा मतलब मसौदा और मर्माहत मतलब मर्म पर चोट पहुंचा हुआ, ठीक है। तो मुझे पूरा विश्वास है कि आपको ये जो पाठ मैंने पढ़ाया आप लोगों को अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आया होगा। तो आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा है आप प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.